Brought to you by Probo.
ऐसे ही हाँ और ना का गेम है Probo, the power of yes and no.
The activity on this platform may be habit forming or financially risky. Participate responsibly.
Virat Kohli, ये आपने क्या कर दिया? ये सवाल हर किसी के मन में है और हैरान परेशान आपको रोहित शर्मा भी नजर आए, हैरान परेशान आपको शुभमन गिल भी नजर आए, लेकिन Virat Kohli दरअसल उन्होंने ऐसा किया क्या कि मैदान पर स्थिति ऐसी बनी कि क्रिकेट फैंस ने भी सर पकड़ लिए, जो टीवी पर देख रहे थे उन्होंने भी सर पकड़ लिए, और अंपायर की अलग सी मुस्कान ऐसे क्यों आई थी? तो हुआ ये कि भारतीय बल्लेबाजी जब दूसरी बारी अपनी पारी शुरू करती है, वहां पर क्या होता है, पहले तो रोहित शर्मा आउट होते हैं, फिर यशस्वी जायसवाल आउट होते हैं, लेकिन फिर ये होता है कि शुभमन और Virat दोनों बल्लेबाजी कर रहे होते हैं और लगता है कि मामला ठीक चल रहा है और Virat से जो बड़े स्कोर की उम्मीद है, ये लगता है कि भाई ये भी अब पूरा होगा। और क्योंकि दूसरी बारी में जब फॉलो ऑन नहीं दिया और बल्लेबाजी का फैसला लिया गया, तो यही था कि बैटिंग प्रैक्टिस थोड़ी सी इंडियन बैटर्स को मिल जाएगी और उसमें यही था कि Virat ने Test क्रिकेट बड़े लंबे अरसे से नहीं खेली, तो यहां पर एक बड़ी स्कोर लगाएं और आगे आने वाले पूरे सीजन के लिए तैयार हो जाएं। लेकिन 36 गेंदों तक तो सब कुछ ठीक चल रहा था। Virat ने एक चौका भी मारा और उनका स्कोर बढ़कर 17 हो गया था। लेकिन जो 37वीं गेंद आती है उसमें होती है LBW की अपील। बॉल रियल टाइम पर भी आपको देखने को लगता है कि बिल्कुल सीधा आकर पैड पर लगी है, अंपायर आउट भी दे देते हैं। लेकिन उसके बाद ये जब विजुअल आते हैं, अंपायर ने आउट दिया, Virat Kohli ने शुभमन से डिस्कशन किया और Virat ने तय किया कि मैं DRS नहीं लूंगा, यानी कि review नहीं लेंगे। तीनों review भारत के बचे हुए थे लेकिन review नहीं लिया गया। और ये जब replay निकल कर आया कि अल्ट्रा एज में बल्ले पर स्पाइक था, दैट मींस Virat ने Mehidy Hasan की उस गेंद पर जब वो खेलना चाह रहे थे, बीट जरूर हुए लेकिन एज लगकर गेंद उनके पैड पर लगी थी, तो दैट मींस वो not out होते। लेकिन Virat ने वहां पर DRS ही नहीं लिया, यानी कि उन्होंने review के लिए वो अंपायर तक भेजा ही नहीं फैसला, यानी कि थर्ड अंपायर, टीवी अंपायर को फैसला भेजा ही नहीं, on field umpire की जो कॉल थी उसको माना और चलते बने। अब Virat और शुभमन के बीच आप देखिए, यहां पर जो आपको तस्वीर दिख भी रही है, यहां पर एक डिस्कशन होता है जहां पर Virat सीधे सीधे जो पहली चीज पूछते हैं वो ये पूछते हैं कि क्या गेंद सीधा था, यानी गेंद सीधा आकर पैड पर लग रहा था, क्योंकि अगर ऑब्वियसली बॉल टर्न होता तो पूछते कि टर्न हुआ था, ज्यादा हुआ था तो शायद मैं चांस लूं, लेकिन उनको लगा कि गेंद सीधा था और बिल्कुल उन्होंने फ्रंट ऑफ द विकेट ये बॉल पैड पर आकर उनके लगा था। अच्छा, उनके मन में यह था कि उन्होंने बॉल पर जो है बैट वो टच नहीं कर पाया, यानी कि एज स्निक कुछ नहीं हो पाया है। और शुभमन फिर भी कहते हैं, और शुभमन पूछ रहे थे उनको कि review आप ले सकते हैं, review लें, और उन्होंने ये भी जानना चाहिए कि क्या बैट पर लगा, तो Virat का जवाब वहां से नहीं था। अच्छा, ये सब कुछ होता है, उसके बाद साफ दिखता है कि LBW था, तो पहले फर्स्ट इंस्टेंस पर वो आपको ट्रैकर के जरिए दिखाते हैं और दिखता है कि LBW के केस में तो Virat आउट थे। लेकिन जब Virat फिर PAVILLION पहुंच जाते हैं, उसका थोड़ी देर में जब एक्शन रिप्लेज आते हैं, उस वक्त पर ये देखिए रोहित शर्मा का रिएक्शन ये था, जो आपने इससे पहले जो तस्वीर देखी थी शुरुआत में जहां पर अल्ट्रा एज में आपको दिखते तो रोहित हैरान थे और रोहित यही करते यार ये तो बैट पे लगा था।
अंपायर जो आप देख रहे हैं तस्वीर यहां पीछे भी, वो भी बाद में हैरान थे कि यार बताओ Virat को पता ही नहीं चला कि किस तरीके से हुआ। शुभमन गिल ने भी जब वापस, क्योंकि बिग स्क्रीन पर भी प्ले आउट होते हैं रिप्लेस, तो शुभमन गिल ने भी जब देखा तो उनका भी रिएक्शन थोड़ा सा था कि यार ये बताओ ऐसी एक चीज मिस हो गई। तो ये एक बड़ा मोमेंट रहा आज के दिन के खेल में। अगर हम बात करें तो एक बहुत बड़ी हाईलाइट रही जहां पर Virat Kohli थे तो not out, पर वो आउट हो गया। अब ऐसे में फिर भी लोग अंपायर को कोस रहे हैं, बट अंपायर ने तो जो उनको लगा था और उनको लगा कि बॉल गेंद जो है एकदम सीधा उनके पैड पर लग रहा है, स्टंप्स पर जाकर गेंद लग रही है, तो उन्होंने LBW आउट दे दिया। यहां पर चूक हुई है Virat Kohli से, जो ये जज नहीं कर पाए कि उनके बल्ले से एज लगा था। और आपको याद होगा कि एक सिमिलर इंस्टेंस 2019 World Cup में भी आई थिंक शॉर्ट बॉल थी जिसको Virat Kohli जो है कोशिश कर रहे थे एक शॉट खेलने की वहां पर, और वहां पर भी उनका एज नहीं लगता और अंपायर उनको आउट देते हैं और Virat चल पड़ते हैं। तो दो इंस्टेंसेस ऐसे हो गए जहां पर Virat Kohli का इस तरीके का फैसला थोड़ा सा हैरान करने वाला था कि उन्होंने DRS नहीं लिया। अब यही है कि अब Virat के जितने भी फैंस हैं, इंडियन क्रिकेट के जितने भी फैंस हैं, उन सबको अब इंतजार रहेगा अगले Test मैच का, क्योंकि इस Test मैच में Virat की विद द बैट पार्टिसिपेशन खत्म हो गई है और फैब फोर की जो रेस चल रही है, जो रूट जिसमें बड़ी तेजी से आगे भाग रहे हैं, वहां पर Virat थोड़े पिछड़ रहे हैं। और अब ऐसा हुआ है कि पहले उनका एवरेज जो 50 प्लस का था, पहले वो 50 आया, 50 से गिरकर फिर उनचास हुआ और इस वक्त पर उनका एवरेज 48 में आ गया है। तो ये थोड़ी सी चीज़ है जो उम्मीद हम करते हैं कि आने वाले जो अब नौ Test मैचेस हैं यहाँ से, वहां पर Virat के परफॉर्मेंसेज बेहतर आएं और ये एवरेज फिर दोबारा 50 के पार जाए। तो ये पूरी की पूरी अपडेट थी कि किस तरीके से VIRAT KOHLI NOT OUT थे, लेकिन अब कसूर यहां पर किसी अंपायर का भी नहीं कह सकते, क्योंकि DRS वो बिल्कुल ले सकते हैं। और जब मोमेंट बैट लगने की बात होती है तो वहां पर सबसे पहली चीज बल्लेबाज को पता होता है कि बल्ला लगा है, और अगर शायद Virat को फील होता तो स्ट्रेट अवे review लेते, बट उनको लगा कि मेरा बैट नहीं लगा है और इस चक्कर में उनको PAVILLION जाना पड़ा। बाद में शायद वो भी यही सोच रहे होंगे कि Virat ये मैंने क्या कर दिया। चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, अभी आपसे इजाजत लेते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो लाइक भी करें, शेयर भी करें। Sports Tak को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें।